तो आज मेरे पास जो इंक्रिडेंट है वो है मलाई जो हमारे घर में दूद के ऊपर जो परत जम जाती है उसको मलाई बहुत अच्छी नरिश करती है तो आज मैं आपको मलाई से एक ऐसा फेसमाक्स बनाना सिखाऊंगी जिससे आपके स्किन बहुत ही अच्छा फ्लॉलेस और एकदम ग्लोई हो जाएगी इन विंटर्स स्किन पर जो भी आपके निशान होंगे दाग धब्बे होंगे और जो बहुत अधा एक्स्ट्रा ड्राइ जिसकी स्पेशली उसके लिए बहुत अच्छा फेसमाक्स है तो आपको मलाई के बारे में और यह हमें बहुत ऐजीली घर में अबलेबल हो जाती है और अगर आप इसको रोज सिर्फ और सिर्फ अगर आप इसको क्रीम को मलाई को रोज भी अपनी स्किन पर लगाते हैं तो तो हम मलाई में ऐसा क्या मिलाएंगे जिससे की हमारे स्किन बहुत अच्छी ग्लो करेगी ओके गाइस चलिए बनाते हैं हम फेसमाक्स तो गाइस नेक्स मुझे मलाई के यह मैंने वन टेबल स्पून मलाई ली है और यह बिल्कुल प्योर और एकदम ताजा मलाई है और उस के लिए यहां मां दॉल लगाने की जोड़त नहीं है आप कोई भी अलोवेरा जल यूज कर सकते हैं और अलोवेरा जल कितना एफेक्टिव होता है आपकी स्किन के लिए दाग दबबों को दूर करता है सारी चीजों को क्लियर रखता है स्किन से और स्किन से बहुत अच्छ क्या डालना इसमें आपको इसमें नेक्स डालना है गाइस पिंच ऑ टर्मरिक वान फोर्थ ऑफ टेबल स्पून डालना है जादा नहीं डालना है ठीक है तो गाइस से मिक्स कर दीजिए और इस तरीके से एक बहुत अच्छा थिक पेस्ट बनके तयार हो गया है हमारा फेसम मार्क्स हम रोज भी लगा सकते हैं इसके कोई साइड इफेक्स नहीं है क्योंकि नेचरल इंक्रिजिंट से बनके तैयार हुआ है यह देखे कितना थिक फेसमार्क्स है स्पेशली फोर ड्राय स्किन जिसकी है अब इसको लगाना कैसे है सपोस कीजिए अगर आपकी ड्राय स स्किन है तो आप इसको दसमिंट लगाने के बाद सर्कुलर मोशन में मसाज करेंगे और मसाज करते वह इसको रिमूब कर देंगे और वेक्तोबल से मूद करना है और अबर प्र पूरे दिन सौब यूज नहीं करना है अगर आप कोई भी फेसमार्क्स लगाते हैं तो उस द है घर में बनाने के लिए पांच मज में बन जाएगा आप इसको रोज लगा सकते हैं कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूले थैंक यू गाइस थैंक यू फर वाचेंग